Hello BSc second year students, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish giri. आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे BSc 2nd year Botany के 3rd semester में आपका थ्योरेटिकल पेपर आता है Flowering plant identification and Aesthetic characteristics. Students, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी मैं कई सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस कवर कर चुका हूं जो कि आपके एग्जाम पेपर के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहते हैं तो चैनल के अंदर जाएंगे, आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप डायरेक्ट उस प्लेलिस्ट तक पहुंच जाएंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम एक most important short question cover करेंगे जो कि आपके बीएससी के एग्जाम पेपर में सेक्शन ए में दो नंबर में लगभग हर साल पूछा जाता है, जिसका नाम है Binomial Nomenclature. मान लीजिए कि आपके एग्जाम पेपर में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसमें थोड़ा सा आप लोग इसको डिफाइन करेंगे, यानी Binomial Nomenclature की डेफिनेशन लिखेंगे। उसके बाद कुछ रूल्स होते हैं जिसके बेस पर आप किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का नोमेनक्लेचर कर सकते हो, जिसे आप Binomial Nomenclature कहते हो। आप किसी भी ऑर्गेनिज्म का, चाहे वो प्लांट हो, एनिमल हो, वायरस हो, आप उसका नोमेनक्लेचर कर सकते हैं। उस नियम को डिस्कस करेंगे। अगर आपने वो नियम लिख दिया तो आपको कंप्लीट मार्क्स मिलते हैं। एक चीज और भी मैं आपको बता देता हूं कि कैसे इस वीडियो को देखते देखते ही, मतलब इतना शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, उसके बेस पर आप आसानी से याद कर लेंगे। ठीक है, आप एग्जाम पेपर में नहीं भूलने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि आप बीएससी के कॉन्सेप्ट को हिंदी में समझना चाहते हैं तो आप इस चैनल से जुड़ सकते हैं। ये जो Binomial Nomenclature है या दो नामों वाली पद्धति है, नाम से ही पता चल रहा है स्टूडेंट्स कि इसमें दो वर्ड्स यूज होंगे नोमेनक्लेचर के लिए। ठीक है, इसको सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया था कैरोलस लीनियस ने लगभग सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में। जरा ध्यान से सोचिए स्टूडेंट्स कि आज से लगभग ढाई सौ साल से ऊपर हो चुके हैं इस नामांकन को दिए हुए, इस पद्धति को दिए गए, और आज भी हम इसका यूज करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म का नोमेनक्लेचर करने के लिए। आपके दिमाग में डेफिनेटली ये क्वेश्चन आता होगा कि आखिर क्या जरूरत है किसी भी ऑर्गेनिज्म का नोमेनक्लेचर करने की, और Binomial Nomenclature करने से फायदा क्या है, क्या है उसके यूजेस। जैसे कि अगर हम आम को कहते हैं मेंजीफेरा इंडिका और इंग्लिश में मैंगो बोल देते हैं, तो क्या जरूरत है मेंजीफेरा इंडिका बोलने की, हम सीधे आम बोलकर भी तो काम चला सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, दुनिया में इतने सारे ऑर्गेनिज्म हैं, इतनी सारी भाषाएं हैं, इतने सारे देश हैं, तो इन सभी देशों में और अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग ऑर्गेनिज्म को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। तो जरूरी है किसी भी ऑर्गेनिज्म को एक स्पेसिफिक नेम, एक बोटेनिकल या साइंटिफिक नेम प्रोवाइड किया जाए, जिससे कि दुनिया के जितने भी साइंटिस्ट हैं, अगर उस पर्टिकुलर स्पीसीज का नाम लिया जा रहा है तो वो उस ओरिजिनल नाम से उसके बारे में उसे आइडेंटिफाई कर सकें। मैं एग्जाम्पल के रूप में आपको समझाता हूं, क्योंकि Binomial Nomenclature अगर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म का करते हैं तो उससे मिस आइडेंटिफिकेशन नहीं होती है, राइट। हो सकता है कि एक देश में किसी प्लांट को किसी और नाम से जाना जाता हो और किसी और देश में किसी और नाम से जाना जाता हो, तो ऐसे में मिस आइडेंटिफिकेशन हो सकती है। तो Binomial Nomenclature के द्वारा किसी भी ऑर्गेनिज्म का अगर आप साइंटिफिक नेम प्रोवाइड करते हो तो उससे ग्लोबल कम्युनिकेशन में भी हेल्प मिलती है। दुनिया में आप किसी भी देश का कोई भी साइंटिस्ट होगा वो किसी ऑर्गेनिज्म के नाम से ही पहचान जाएगा कि ये किस ऑर्गेनिज्म की बात हो रही हो, तो इससे मिस आइडेंटिफिकेशन भी नहीं होगा, साथ में रिसर्च में भी क्लियरिटी आएगी। इसीलिए ज़रूरी होता है कि किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को उसका साइंटिफिक नेम प्रोवाइड किया जाए। जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए आपको बताता हूँ, जैसे हींग का बोटेनिकल नेम फेरुला असाफोइटिडा है, सौंफ का बोटेनिकल नेम फोइनिकुलम वल्गेरी है। तो पूरी दुनिया में कहीं भी चले जाओ आप लोग, वहां पर उसका नाम वही रहेगा। हींग को आप फेरुला असाफोइटिडा पूरी दुनिया में यानी ग्लोबल लेवल पर आप उसका नाम यूज कर सकते हो। इसीलिए जरूरी है कि किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का एक साइंटिफिक नेम होना चाहिए। नोट डाउन करेंगे स्टूडेंट्स, आज के युग में प्रत्येक पौधे का एक जेनेरिक तथा एक जाति यानी स्पेसिफिक नाम देने की पद्धति काफी प्रचलित हो गई है। Binomial Nomenclature की पद्धति में प्रत्येक पौधे का पहला नाम जेनेरिक तथा दूसरा नाम स्पेसिफिक होता है। जेनेरिक नाम नाउन तथा स्पेसिफिक नाम एडजेक्टिव होता है, जिससे प्रदर्शित होता है कि एक जीनस के कई सदस्य हो सकते हैं। जेनेरिक नाम का प्रारंभ आप कैपिटल लेटर तथा स्पीसीज का नाम आप लोग स्मॉल लेटर में लिखते हो। अभी मैं एग्जांपल के रूप में आपको समझाऊंगा, don't worry. Complete botanical name को या तो तिरछे यानी इटैलिक्स में लिखते हैं अथवा उसके नीचे अंडरलाइन करते हैं, यानी जब आप उसको हैंड रिटन में लिखते हो तो आप उसको अंडरलाइन करते हो। जैसे कॉफ़ी के लिए इस प्रकार से लिखा जाता है कॉफ़ी अरेबिका, चंदन के लिए इस तरीके से सेंटेलम एल्बम, इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा लिखते हैं। आम के लिए मेंजीफेरा इंडिका, आप ध्यान से देखिए ये थोड़ा सा तिरछा लिखा हुआ है, इटैलिक्स में लिखा हुआ है। जब प्रिंट किया जाता है तो इस तरीके से इटैलिक्स में लिखा जाता है, राइट। प्राय बाइनोमियल सिस्टम ऑफ नोमेनक्लेचर में पौधे जेनेरिक नाम के बाद स्पीसीज तथा उस वैज्ञानिक का संक्षिप्त नाम लिखा जाता है। फाइनली स्टूडेंट्स, अब हम डिस्कस करते हैं Binomial Nomenclature के इंपॉर्टेंट रूल्स के बारे में, जिसके बेस पर आप दुनिया के किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का नोमेनक्लेचर कर सकते हो। ठीक है, इसे आपको अपने बीएससी के एग्जाम पेपर के रिटर्न कॉपी में मेंशन करना होगा और यही एक्चुअल में इंपॉर्टेंट भी है। तो हमने अभी तक क्या डिस्कस किया कि Binomial Nomenclature को कैरोलस लीनियस ने 1753 में दिया था, इसे आप बाइनरी नोमेनक्लेचर भी बोलते हो, और इसमें जो आप लोग नाम मेंशन करते हो वो लैटिन भाषा में लिखा जाता है। ठीक है, इटैलिक्स और लैटिन भाषा में लिखा जाता है। पहला नियम क्या है, ये जो है दो नामों वाली पद्धति है, यानी इसमें दो वर्ड्स यूज किए जाते हैं। ऑर्गेनिज्म का जो इसमें जो फर्स्ट वर्ड आप यूज करते हो, ठीक है, दो वर्ड्स तो हैं, पहला वर्ड जो होता है वो जीनस को रिप्रेजेंट करता है, दूसरा जो वर्ड्स होता है वो स्पीसीज को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, इसके बाद नंबर सेकंड जो नियम है, जो रूल है वो क्या है, कैपिटलाइजेशंस। इसमें आपको ध्यान रखना है कि फर्स्ट लेटर ऑफ जीनस, यानी कि जब आप जीनस का नाम लिख रहे हो तो उसका फर्स्ट लेटर आपको कैपिटल में लिखना है। जैसे मैं एग्जांपल के रूप में यहां पर बता रहा हूं, ये देखो, ये आम का बोटेनिकल नेम है मेंजीफेरा इंडिका। इसमें जो पहला लेटर मैंने लिखा है एम को कैपिटल में लिखा है। मैं चाहता तो स्मॉल एम में भी लिख सकता था, लेकिन वो नियम में नहीं है। नियम कहता है कि आपको कैपिटल में लिखना है। इसके बाद आपको इटैलिक्स में लिखना है, ठीक है। आपने देखा होगा, अभी मैंने दिखाया था स्टूडेंट कि जब भी प्रिंट किया जाता है तो इटैलिक्स में लिखा जाता है। तो genus and species name italicised, उसे जो है इटैलिक्स में लिखते हैं। और जब भी आप हैंड रिटर्न में मेंशन करते हो तो आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा। इस तरीके से आपको एक अंडरलाइन करना होगा, ठीक है। आप नीचे अंडरलाइन मेंशन करते हो। देन उसके बाद नंबर फोर रूल क्या है, ऑर्डर। ऑर्डर में आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको जीनस का नाम लिखना है, देन उसके बाद आप स्पीसीज का नाम लिखेंगे। यानी जो दो नामों वाली पद्धति है, सबसे पहले आपने मेंजीफेरा लिखा क्योंकि ये जीनस है, और इंडिका बाद में आपने लिखा क्योंकि ये स्पीसीज है, राइट। तो इस तरीके से जीनस वर्ड पहले मेंशन करना है और स्पीसीज जो नेम होगा वो बाद में आप मेंशन करेंगे। फाइनली जो पांचवा नियम है वो क्या है, the scientific name of any two organisms are not similar, ठीक है। किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो बोटेनिकल नेम है वो जो है सिमिलर नहीं होना चाहिए। यानी कि जैसे आम का आपने बोटेनिकल नेम मेंजीफेरा इंडिका रख दिया है, अब ऐसा नहीं कि आप केले का नाम भी मेंजीफेरा इंडिका रख दोगे, तो वहाँ पर मिस आइडेंटिफिकेशन होगा, वहाँ पर मिसकंसेप्शन होगा, वहाँ पर मिस्टेक हो जाएगी। तो इसलिए केले का बोटेनिकल नेम अलग होगा, आम का बोटेनिकल नेम अलग होगा। तो ये है स्टूडेंट्स Binomial Nomenclature के कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स। मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।